हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइस, एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ आप सभी के लिए कि DFCCIL का जो CBT 1 हुआ था उसका रिजल्ट यहाँ पर जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कितनी गई है मेरिट प्रत्येक जो यहाँ पर पोस्ट थी, और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा उसमें वैकेंसीज कितनी थी। ओके, तो मैंने आप लोग को पहले ही बोला था कि जो ऑपरेशन बी एंड डी है, बिजनेस एंड डेवलपमेंट है, उसमें आपको जो मेरिट है वो 70 से अबव ही देखने को मिलेगी और गई भी उतनी ही है अगर आप देखेंगे तो। ठीक है, जैसा कि मैंने आप लोग को यहाँ पे बताया था टोटल वैकेंसीज कितनी थी और पेपर कितने लोगों ने दिया था। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि भाई 16,409 लोगों ने यहाँ पर एग्जीक्यूटिव सिविल का पेपर दिया था, 13,065 लोगों ने एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का पेपर दिया था, एग्जीक्यूटिव फाइनेंस का पेपर 1543 लोगों ने दिया था, एग्जीक्यूटिव एचआर का पेपर 699 लोगों ने दिया था, एग्जीक्यूटिव IT का पेपर 2073 पीपल्स ने दिया था, executive operation and B and D का 34,547 लोगों ने दिया था, जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का 4,041 लोगों ने दिया था, जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल का 1341 लोगों ने दिया था, junior executive signal and telecommunication का 8,317 लोगों ने दिया था। टोटल यहाँ पे मैंने वैकेंसीज भी लिखी हुई है आप सभी के लिए, यहाँ पे आप देख सकते हो। ओके, अब यहाँ पे मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो यहाँ पे, अ, रिजल्ट आएगा ना वो इंटू ट्वेंटी जो हमारी वैकेंसीज हैं, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बता रखा है, जैसे 50 है तो एग्जीक्यूटिव सिविल में यहाँ पर 50 इंटू ट्वेंटी यहाँ पे लोगों को लिया गया है। तो यहाँ पे कितने बच्चों को लिया, लिया जाएगा, यहाँ पर 1000 बच्चों को यहाँ पे लिया जाएगा ताकि वो सीबीटी 2 दे पाए। इंटू ट्वेंटी इन्होंने बोला है और इन्होंने लिखा हुआ भी है। तो यहाँ पर junior executive signal and telecommunication का पेपर 23 अगस्त को हुआ था, वैकेंसी 148 है। ओके, इसका सीबीटी 2 जो होगा सेवनटीन ऑफ दिसंबर को होगा। 20 गुना बच्चों को लिया गया है। यूआर की वैकेंसी यहाँ पर, यूआर की जो कट ऑफ है वो 70.7895 गई है। एससी के 60, एसटी की 48, ओबीसी की 62, ईडब्ल्यूएस की 40, मतलब बहुत ही कम गई है। बाकी यूआर की आप देख सकते हो। ठीक है, एग्जीक्यूटिव सिविल वैकेंसी 50 है। सीबीटी यहाँ पर 25 अगस्त को हुआ था और सेकंड सीबीटी यहाँ पर 17 दिसंबर को होगा। सबका ही 17 दिसंबर को नहीं होगा, ठीक है, ये भी अब आगे आप देखोगे। तो यहाँ पे यूआर की वैकेंसी 70 अबव गई है, इसमें भी एससी के 67, एसटी की 63, ओबीसी के 68, ईडब्ल्यूएस के 65, पीडब्ल्यूडी की यहाँ पे 45, एक्स सर्विसमैन की 31, तो बहुत कम गई है मेरिट अदर सेक्शंस की। लेकिन हाँ, यहाँ पे मैं एससी एसटी की बोल सकता हूँ कि यहाँ पर भी रिलेटिवली थोड़ी हाई गई है। जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल की वैकेंसी 9 है, यूआर की जो यहाँ पे, अ, एक तरीके से आप बोल सकते हो कट ऑफ गई है वो 70 तक गई है, एससी की 66 गई है, ओबीसी के 64 एंड एक्स सर्विसमैन की 37 गई है। यहाँ पे 9 वैकेंसी थी। ओके, अ, जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का यहाँ पे वैकेंसी 24 है, यूआर की 78 बहुत ज़्यादा हाई गई है, एससी की 73 ये भी बहुत हाई है, एसटी के 67 ये भी हाई है, ओबीसी के 75 मैं इसको भी बहुत हाई मानता हूँ ईडब्ल्यूएस की 68, पीडब्ल्यूडी की 45, एक्स सर्विसमैन की 36। तो यहाँ पे इसकी वैकेंसी काफी हाई मैं मान सकता हूँ। 24 वैकेंसीज हैं और इसका एग्जाम 17 दिसंबर को होगा, सेकंड सीबीटी। एग्जीक्यूटिव आईटी की जो वैकेंसी 6 थी, यूआर की वैकेंसी, यूआर का जो कट ऑफ है 74 है, एससी का 73, ओबीसी का 72, एक्स सर्विसमैन का 66, तो बहुत ज़्यादा हाई मैं इसको मान सकता हूँ, ये सबसे हाई मैं आपको यही बोल सकता हूँ, ठीक है। और जो इसका पेपर होगा 17 दिसंबर को होगा सीबीटी टू। अब और ये है सबसे इंपॉर्टेंट भाई, मैंने आपको बताया था 70 अबव ही जाएगी मेरिट, 65 से 70 तो मैंने बोला था सेफ जोन है, 70 के अबव जो है उसकी मेरिट जाएगी, ये मैंने आपको वीडियो में बोल रखा है, आप देख सकते हो उसको भी। 235 वैकेंसी है भाई, 17 दिसंबर को इसका पेपर होगा, ओके। और 25 अगस्त को इसका पेपर हुआ था, दो शिफ्ट में हुआ था या तीन शिफ्ट में हुआ होगा, ओके। एस सी की 64, एस टी की 60, ओबीसी की 67, ईडब्ल्यूएस की 64, पीडब्ल्यूडी की 32 एंड एक्स सर्विसमैन की 45। तो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे कि ठीक है, मतलब इतनी ज़्यादा वैकेंसी, मतलब इतनी ज़्यादा कट ऑफ यहाँ पे नहीं गई है, 71 आ, मतलब ये तो यूआर के लिए काफ़ी हाई है, लेकिन बाकी का आप बोल सकते हो कि हाँ इतनी ज़्यादा ज़्यादा हाई मेरिट नहीं गई है। 235 यहाँ पे वैकेंसी है। जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का यहाँ पे 30 वैकेंसीज हैं और यूआर के 72 गई है, एससी की 66 गई है, एसटी की 59, ओबीसी की 69, ईडब्ल्यूएस की 66, पीडब्ल्यूडी की 44, एक्स सर्विसमैन की 46। और यहाँ पर इनका पेपर ट्वेंटी दिसंबर को होगा, 17 के बाद ट्वेंटी दिसंबर को होगा सेकंड सीबीटी एग्जीक्यूटिव जो इलेक्ट्रिकल है। वैकेंसी कितनी है इसकी, अगर आप देखोगे तो 30 वैकेंसी है। एग्जीक्यूटिव फाइनेंस भाई फोर्टीन वैकेंसी है और इसका पेपर जो होगा 20 अगस्त को होगा, यानी कि जो दो पेपर आपको मिलेंगे वो 20 अगस्त को मिलेंगे, बाकी सारे पेपर 17 अगस्त नहीं 20 दिसंबर को मिलेंगे, बाकी जो सारे पेपर होंगे वो आपको 17 दिसंबर को देखने को मिलेंगे। यूआर के 62 गई है, कम है, ठीक है। S C S T 59 51, OBC 55, EWS 54, PWD 48 and ex serviceman की 38 गई है, तो ये थोड़ी कम मैं इसको मान सकता हूँ, ओके। अब हम एट लास्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे executive operation B and D का, ओके। यहाँ पे जो सीबीटी टू होगा उसमें आपको कुछ इस प्रकार से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, ओके। यहाँ पे इन्होंने बताया नहीं है कि क्वेश्चंस कैसे कैसे आएंगे, कितने कितने नंबर के आएंगे, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसे ही आपको देखने को मिलेगा। जनरल नॉलेज के आपको 12, लॉजिकल रीजनिंग के 12, न्यूमेरिकल एबिलिटी के 24, जनरल साइंस के 24, history of railway and DFCCIL 24 की तैयारी अच्छे से कर लेना, economics and marketing, customer relation के 12। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है ये मैं आपको बता रहा हूँ कि पहले जो पेपर होता था DFCCIL का, एग्जीक्यूटिव का, ऑपरेशन बी एंड डी का, ठीक है, ये पेपर जो होता था सीबीटी वन ही होता था पहले। अब यहाँ पर सीबीटी वन के बाद सीबीटी टू भी होगा। सीबीटी वन में आपके जितने ही मार्क्स आए वो कुछ मैटर नहीं करते, अब आपके जो सीबीटी टू में आएंगे मार्क्स वही मैटर करेंगे। इसके बाद आप क्लियर करोगे फिर आपका सीबीएटी होगा, सीबीएटी के बाद आपका यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होना है डीवी एंड मेडिकल के बाद में, ओके। ये चीज़ यहाँ पर हो गई है। फिर भी कोई क्वेश्चन है आपका तो आप मुझे कमेंट में लिख के जरूर बता सकते हो।
और हमारे पास DFCCIL CBT 2 का कोर्स भी है ऑलरेडी, बहुत सारे बच्चों ने ले लिया है। अगर आप चाहते हैं कि आप तैयारी कर पाएँ अच्छे से, आपको नोट्स मिल पाए, आप यहाँ पर तैयारी कर सकते हो। हमने हर चीज़ की तैयारी यहाँ पे करवाई है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, हम लोग जो इसको करवाएंगे, हम लोग पूरा का पूरा जो ये है ना आपका, यही बहुत इंपॉर्टेंट है, यही बच्चों के पास नहीं है, बाकी तो ये आप लोग कर सकते हो। ये जो है हम लोग कवर करवाएंगे पूरा का पूरा लाइव क्लासेस में, ओके। और यहाँ पे आपको नोट्स मिलेंगे, यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट मिलेगा, फुल लेंथ का मॉक टेस्ट, ओके। यहाँ पे आपको नोट्स मिलेंगे, यहाँ पे आपको पीडीएफ मिलेगी जो कि आप यूज कर सकते हैं अपनी सेकंड स्टेज की प्रिपरेशन के लिए, okay. All the very best, आप ज्वाइन कर सकते हैं कोर्स को। और आपका रिजल्ट क्या रहा आप मुझे कमेंट में लिख के जरूर बता सकते हैं। Thank you.